आज हम बात कर रहे हैं suzlon energy की। suzlon energy के इन्वेस्टर के लिए आज का दिन बड़ा अच्छा रहा। इसके पीछे वजह यह है कि पिछले कई दिनों के बाद बहुत ही ज़बरदस्त वॉल्यूम हुआ आज। और ये वॉल्यूम का क्या इशारा है, क्या यहाँ पे खरीदारी हुई है या फिर यहाँ पे बिकवाली हुई है? तो ये बात क्लियरली समझ में आ रही है कि यहाँ पे खरीदारी हुई है, क्योंकि अगर बिकवाली होती तो यहाँ पे लोअर सर्किट लगता, गिरावट होती। लेकिन एक तरफ तो निफ्टी एनर्जी में आज कोई बड़ी तेजी नहीं थी, उसके बावजूद भी यहाँ पे फोर परसेंट की शानदार तेजी इशारा करती है कि यहाँ पे बड़े फंड फंड हाउस ने अपनी एंट्री कर ली है और आने वाले समय में यहाँ पे ज़बरदस्त तेजी आती हुई दिखाई दे सकती है। तो यहाँ पे कुछ अपडेट है, उनको डिस्कस करेंगे। साथ में ग्रीन एनर्जी के लिए एक बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है, उसको भी डिस्कस कर लेंगे हम। और जेफरीज की तरफ से कुछ बड़ा बयान निकल के आ रहा है, उसको भी डिस्कस करेंगे। और इन सारी बातों को जानने के बाद ये समझने की कोशिश करेंगे क्या ये छोटा सा penny stock हमारे लिए एक बड़ा मल्टीबैगर साबित हो सकता है। वैसे तो काफ़ी लोगों के मन में वहम भरे हुए सुजलॉन को लेकर उनको बहुत सारे डाउट्स हैं, उनको लगता है कि आने वाले समय में सुजलॉन पूरी तरह से डूब जाएगी। ये बात तो सही है कि कंपनी पे बहुत सारा कर्ज है, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पे कंपनी के डूबने की कोई संभावना दूर दूर तक दिखाई नहीं देती। इसके पीछे वजह यह है कि गवर्नमेंट का पूरा सहयोग मिल रहा है कंपनी को, और क्यों ना हो, कंपनी एक जरिया है सरकार का जो गोल है उसको सेट करने का। जहाँ पे अगर आप देखें तो 500 गीगावाट का 2030 तक का जो इंस्टॉलेशन करना, उसमें महत्वपूर्ण योगदान विंड पावर का भी होगा। और इंडिया में सबसे बड़ी नंबर वन कंपनी तो suzlon energy है, तो क्या ऐसे में इस कंपनी को डूबने दिया जाएगा? ऐसा कोई पॉसिबल नहीं है। तो ये बहुत सारी बातें जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले आज के ट्रेडिंग को डिस्कस कर लेते हैं। स्टॉक ओपन हुआ 6.35 पर, लो बना 6.30 का और हाई है 6.70 का। एंड में क्लोजिंग 6.60 पर रही, यानी ऊपर की तरफ क्लोजिंग है, जो एक बहुत बड़ा पॉजिटिव ट्रिगर है, यानी कल भी हमें तेजी देखने को मिलने की पूरी संभावना है अगर बाजार साथ देगा तो। 3.94% की शानदार तेजी देखने को मिली हमें सुजलॉन में। इसके विपरीत अगर आप निफ्टी एनर्जी की बात करें तो यहाँ पे कोई बड़ी तेजी नहीं थी। निफ्टी एनर्जी 25,372 के स्तर पर क्लोजिंग रही, जहाँ पे 0.37% की मामूली सी तेजी थी। अगर आप देख सकते हो तो यहाँ पे आपको कम से कम आधा प्रतिशत से भी कम की तेजी दिखाई देगी। इसका मतलब है कि लगभग फ्लैट थी एनर्जी सेक्टर में। यहाँ पे आपको निफ्टी एनर्जी में कोई तेजी नहीं दिखाई देगी। उसके बावजूद भी जो चार प्रतिशत की तेजी है वो इशारा है कि बड़े फंड हाउस यहाँ पे अच्छी खासी एंट्री कर चुके हैं। वॉल्यूम को देखें तो बीएसई में आज one crore forty eight lakh का वॉल्यूम हुआ, सामने 53 लाख की डिलीवरी उठाएगी, डिलीवरी का परसेंटेज 36.39%। बात अगर एनएससी की करें, seven crore fifty four lakh forty eight thousand का वॉल्यूम हुआ, सामने two crore forty lakh eighty three thousand की डिलीवरी उठाएगी, डिलीवरी का परसेंटेज thirty one point nine two percent.
पिछले एक महीने के वॉल्यूम को एनालिस करें तो आप देख सकते हो कि पिछले एक महीने पहले इसका सेवन करोड़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले सिक्स करोड़ का वॉल्यूम हुआ था, कल फाइव करोड़ का वॉल्यूम था, लेकिन आज नाइन करोड़ का वॉल्यूम हुआ। तो आप देख सकते हो पूरे महीने में सबसे ज़्यादा वॉल्यूम आज हुआ है। इसका मतलब यह है कि ज़बरदस्त खरीदारी शुरू हो चुकी है। पूरे बाजार में वॉल्यूम के मामले में नंबर दो पे था सुजलॉन, और जिस तरह से ये टॉप फाइव में आ चुका है और भारी वॉल्यूम में काम का जो है, इसका मतलब यह है कि अब अपर सर्किट का दौर भी शुरू हो सकता है और जो लोगों की चिंता है वो खत्म हो सकती है। पिछले कई दिनों के बाद आज बहुत ही ज़बरदस्त बड़े फंड हाउस की खरीदारी हुई है और ये जो वॉल्यूम बढ़ा है इसके पीछे वजह भी यही है कि बड़े फंड हाउस ने आज जम के खरीदारी की है और ये सुबह ही शुरुआत हो गई। अगर आप देखें तो सुबह नौ बजकर इकतीस मिनट पर यानी बाजार खुलते ही सिक्स पॉइंट थ्री फाइव की प्राइस से यहाँ पे करीब fourteen lakh eighty six thousand शेयरों की एक बड़ी डील हुई और उसी समय लगभग नौ बजकर तैंतीस मिनट पर सिक्स पॉइंट फोर जीरो की प्राइस से sixteen lakh fifty four thousand शेयरों की एक और बड़ी डील हुई। तो आप देख सकते हो कि शुरुआत सुबह ही हो गई। नौ बजकर अड़तीस मिनट पर सिक्स पॉइंट फोर फाइव की प्राइस से करीब eleven lakh eighty five thousand शेयरों की एक बड़ी डील हुई। उसके बाद में दस बजकर सात मिनट पर सिक्स पॉइंट फोर फाइव की प्राइस से इलेवन लाख इलेवन थाउजेंड के शेयरों की एक बड़ी डील हुई। उसके बाद में दस बजकर इक्यावन मिनट पर सिक्स पॉइंट फाइव जीरो की प्राइस से टेन लाख शेयरों की एक बड़ी डील हुई। उसके बाद में आप देखोगे तो दस बजकर बावन मिनट पर सिक्स पॉइंट फाइव जीरो की प्राइस से thirteen lakh twenty one thousand शेयरों की एक और डील हुई। उसके बाद में आप देखोगे तो दस बजकर तिरपन मिनट पर सिक्स पॉइंट फाइव जीरो की प्राइस से ten lakh forty four thousand शेयरों की एक डील हुई और उसके बाद में ग्यारह बजकर सात मिनट पर सिक्स पॉइंट फाइव फाइव की प्राइस से twenty one lakh eighty two thousand शेयरों की एक बड़ी डील हुई। उसके बाद ग्यारह बजकर चौदह मिनट पे सिक्स पॉइंट सिक्स फाइव की प्राइस से twelve lakh seventy one thousand शेयरों की डील हुई। उसके बाद ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट पे करीब सिक्स पॉइंट सिक्स फाइव की प्राइस से ten lakh sixty nine thousand शेयरों की एक डील हुई। फिर बारह बजकर तेरह मिनट पे सिक्स पॉइंट फाइव फाइव की प्राइस से eleven lakh twenty one thousand शेयरों की डील हुई। फिर तीन बजकर नौ मिनट पर सिक्स पॉइंट फाइव फाइव की प्राइस से इलेवन लाख एटी टू थाउजेंड शेयरों की डील हुई। तो आप देख सकते हो कि काफ़ी बड़ी डील हुई और इन डील के माध्यम से आज अच्छी खासी खरीदारी हुई है और इसी वजह से हमें आज तेज़ी आती हुई दिखाई देगी। तो इससे एक तो बात समझ में आ रही है कि बड़े फंड हाउस एंट्री कर चुके। यहाँ पे आप देखोगे तो एफ आई की तरफ से भी अब फिर से खरीदारी शुरू हुई है बाजार में। काफ़ी समय से वो बिकवाली कर रहे थे और इस वजह से आप देखोगे तो सुजलॉन में भी हमें दबाव दिखाई दिया, लेकिन अब खरीदारी फिर शुरू हुई है। तो ये आप समझ सकते हो कि इस सेक्टर की संभावनाओं को देख के ही यहाँ पे निवेश किया जा रहा है। यहाँ पे एक बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है, जैसे कि आपको पता ही होगा विंड पावर हो या सोलर पावर, जो भी बिजली बनाते हैं उनको डिस्कॉम को बेचना पड़ता है। डिस्कॉम उनका पेमेंट समय पे चुकाता नहीं है, उनको बहुत सारी प्रॉब्लम होती है। लेकिन यहाँ पे जो गुड न्यूज निकल के आ रही है वो बहुत ही शानदार है। आप देख सकते हो कि solar energy corporation of India की तरफ से बहुत ही ज़बरदस्त बिजली खरीदी गई है इन दोनों सेक्टर के पास से। यहाँ पे नाइन थ्री बिलियन डॉलर की बिजली खरीदी गई है विंड पावर और सोलर पावर पावर के माध्यम से। और आप देख सकते हो उसका जो पेमेंट बकाया था वो भी उन्होंने चुका दिया, यानी ninety seven point five percent का पेमेंट पूरा चुका दिया गया है। इससे पहले मई महीने में इन्होंने 9.36 बिलियन डॉलर की बिजली खरीदी गई थी और इस बार जो आंकड़ा है बहुत ज़्यादा उत्साहवर्धक है। इसका मतलब यहाँ पे एक तरह से पॉजिटिव स्टेप उठाया गया, जहाँ पे डिस्कॉम के माध्यम से बिजली जब बेचते हैं तो उनका पेमेंट जो टाइम पे होता नहीं है, इसीलिए अब सीधा solar energy corporation of India इनसे बिजली खरीदते हैं और वो अपने हिसाब से इनको पेमेंट भी कर देते हैं, जिससे इस सेक्टर की कंपनियों को काम करने में आसानी होती है, उनको समय पे फंड मिल पाएगा। साथ में पावर मिनिस्ट्री की तरफ से डिस्कॉम को कहा गया है कि जो भी ग्रीन एनर्जी से संबंधित जो कंपनियां जिनका पेमेंट आपके पास जो बकाया है उनको जल्द से जल्द क्लियर किया जाए ताकि वो अपने कारोबार को आगे बढ़ा पाए। इस समय सरकार को जो ग्रीन एनर्जी के लिए सपोर्ट करना जरूरी है और ऐसे में जरूरी है कि इन कंपनियों का जो भी बकाया डिस्कॉम के पास वो जल्द से जल्द मिले। तो पावर मिनिस्ट्री है वो भी चाह रहे हैं कि जल्द से जल्द उनका पेमेंट बकाया क्लियर हो, इसलिए डिस्कॉम को भी कहा जा रहा है। ऊपर से आप देखोगे तो डिस्कॉम को इसके लिए एक ईएमआई का ऑप्शन भी दिया गया है कि आप थोड़ा थोड़ा करके पेमेंट चुकाएं, लेकिन जरूर चुकाएं, यानी कुल मिला के राहत दी जा रही है सरकार की तरफ से। और अब तो जो पेमेंट है वो solar energy corporation of India के माध्यम से इनको चुकाया जा रहा है, जो तुरंत ही उनको मिल रहा है। तो एक तरह से देखें तो अब इस सेक्टर में आने वाले समय में जो इनकी टेंशन है वो खत्म होने की तैयारी हो चुकी है और सरकार की तरफ से काफ़ी अच्छे निर्णय लिए जा रहे हैं। यहाँ पे एक जेफरीज ने भी बड़ा बयान दिया है। जेफरीज है बहुत ज़्यादा बुलिश है पावर सेक्टर को लेकर, यानी उनका कहना है कि चाहे ग्रीन एनर्जी हो या परंपरागत थर्मल बेस्ड पावर प्लांट हो, दोनों में आने वाले समय प्रचुर संभावना है। और आने वाले समय यानी ये जो समय है 2030 तक का समय खास समय रहेगा, इसके दौरान बहुत ज़्यादा ग्रोथ की संभावना। तो ऐसे में इन शेयरों में अगर निवेश किया हुआ है तो उनको वाकई में बहुत ही अच्छा रिटर्न मिलने वाला है। तो आप देख सकते हो कि जेफरीज की तरफ से भी पॉजिटिव अपडेट निकल के आ रही है। अब यहाँ पे सबसे बड़ी बात निकल के आ रही है, क्या सुजलॉन में वाकई में इस समय इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? काफ़ी लोग हैं जो लगातार कह रहे हैं कि आने वाले समय में सुजलॉन डिलिस्ट हो जाएगी। तो मैं आपको क्लियरली कह दूं कि ऐसी कोई संभावना नहीं है, सुजलॉन को डिलिस्ट करने की तो बिल्कुल संभावना नहीं है। हो सकता है कि प्रमोटर इस कंपनी को न संभाल पाए तो किसी और प्रमोटर को यहाँ पे जोड़ा जा सकता है, किसी की तरफ से फाइनेंस लिया जा सकता है, क्योंकि वैसे भी यहाँ पे प्रमोटर की होल्डिंग बहुत ज़्यादा कम हो चुकी है। एक तरह से देखें तो जो प्रमोटर की होल्डिंग है उससे थोड़ी सी कम होल्डिंग तो ऑलरेडी दिलीप संघवी की है, सन फार्मा वाले की, एक तरह से वो भी प्रमोटर की ही कहे जाएंगे, उनकी होल्डिंग भी लगभग 8 से 9% है। तो कोई चिंता की बात नहीं है, सरकार की तरफ से इसमें सहयोग दिया जा रहा है, सरकार ने भी इसमें अच्छी खासी होल्डिंग लेके रखी हुई है। दो सरकारी कंपनियों को इस बार होल्डिंग दी गई है इसमें, और उन, उनकी तरफ से जो निवेश आया उसकी वजह से इनके कारोबार में बहुत आसानी हो गई है। जो पुराना इनका कर्ज था बैंकों का वो भी सारा पेड कर दिया गया एक तरह से, तो आने वाले समय इनको राहत मिल गई है, क्योंकि इनके लिए एक टाइम पीरियड लंबा हो गया है। आने वाले 2030 तक तो इनको कोई टेंशन नहीं है। तो ऐसे में आप देख सकते हो कि ये जो गोल्डन पीरियड शुरू हो रहा है इसका फ़ायदा सुजलॉन को बिल्कुल मिलेगा। एक समय suzlon energy का स्टॉक की प्राइस 400 से ऊपर थी, यानी 421 तक स्टॉक जाके आया। आने वाले समय फिर से वैसी ही संभावना बन सकती है। तो बिना डरे निवेश करें, इसमें आपको आने वाले समय में डेफिनेटली अच्छा रिटर्न मिलने की संभावना आएगी, क्योंकि प्राइस बहुत नीचे है। लेकिन रिस्की स्टॉक भी है, ये आपको ध्यान रखना, penny stock है तो निवेश भी लिमिटेड मात्रा में ही करना चाहिए।
एक बार इसके पिवट लेवल को भी चेक लेते हैं तो यहाँ से अगर गिरावट होती है तो 6.25 का फर्स्ट सपोर्ट है, ये सपोर्ट टूटा तो 6.15 तक स्टॉक जा सकता है। तीसरा सपोर्ट 6.05 का है। पॉजिटिव माहौल बनेगा तो 6.45 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है जो आप देख सकते हो ऑलरेडी आज ही ब्रेक हुआ है। 6.55 का सेकंड रेजिस्टेंस है, इसको भी आज इसने टच किया, आप देख सकते हो इससे ऊपर भी जाके ये प्राइस का मतलब है कि दो रेजिस्टेंस तो इसके ब्रेक हुए। अब तीसरा जो निकल के आ रहा है वो 6.65 का, तो बिल्कुल बुलिश जोन में स्टॉक आ चुका है और जिस तरह से बड़े फंड उसकी खरीदारी शुरू हुई है, आने वाले समय ये काफ़ी कमाल करता हुआ स्टॉक दिखाई दे सकता है। तो निवेश को बनाए रखें, लेकिन फ्रेंड कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.